चलो बनाते हैं ब्रिक वाली आइस्क्रीम वो भी सस्ते में तो वो कैसे सस्ते में बन पाएगी मैं बदाती हूँ तो मैं यहाँ पे लेके आई हूँ विक फील्ड का बटर स्कॉच का आइस्क्रीम मिक्स और पता है इसमें कुछ खास करना नहीं है आपको लिखना है मिल्क उसको हलका फुलका बॉल कर लेना है और पूरा पकेट इसमें पलड देना है और उसके बाद तस तीन मिनट तक इसको चलाते जाना है और इसमें रंग है ना वो गजब दिख रहा है और ना बहुत ही अच्छी अरोमा आ रही है अब इसको मैंने तीन घंटे फ्रिजर में रखा है और इसके बाद निकाल कर इसको अच्छे से ना मैंने ब्लेंड किया है और जैसी मैंने इसको ब्लेंड करना शुरूर किया ना ये देख रहे हो आप कितना जादा ये फ्लफी सा हो गया है मलब पूरी जो आईस क्रीम थी अभी बिल्कुल नॉर्मल सी लग रही थी और अभी इदम फूल गई है अब इसको फ्रिजर में 4-5 गंटे डाल कर चैन की नीन से सो जाओ उसके बाद जो उठोगे ना तो ये जमी हुई मिलेगी और इसके बात है करना है ना मैंने इसको पानी के उपर रखा था पर आप इसको असमत रखना आप अराम से इसको बहार थोगे जोड़ना हो इसके बाद ना पिसे निकालना हो और भई ये देखो लग रही है ना बिल्कुल बजार जैसी